हेलो फ्रेंड्स आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल कुक वित काशनी में आज मैं लेकर आई हूँ बिना पकाए साबु दाना और आलू के पापड़ की रेसिती जी हाँ ये एकदम जटपट से बनने वाले पापड़ हैं तो चलिए इन्हें बनाना देख लेते हैं अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लगते हों तो लाज सब्सक्राइब का बटन दबाएं बराबर में जो ये बैल का आइकन है उसे दबाने से आपको मेरी रेसिपी सबसे पहले फ्री में देखने मिलेगी वीडियो अच्छे लगें तो थमसब दें सबसे पहले एक भगोने में 200 ग्राम साबू दाना ले ले इस साबू दाने को 2-3 बार साफ पानी से धो लेना है ऐसा करने से साबू दाने का सारा कच्रा निकल जाएगा तो साबू दाने को मैंने अच्छी तरह से साफ धो लिया है अब इस साबू दाने में पानी डाल कर भीगने रख देना है तो साबू दाने में आप आधा इंच उपर पानी डाल ले और 6-8 घंटे के लिए इसे भीगने दे 6-8 घंटे हो चुके हैं साबू दाना एकदम अच्छी तरह से भीग चुका है साबू दाने के दाने एकदम फूल चुके हैं अब इस साबू दाने में एकदम गरम खौलता हुआ पानी आड़ करना है तो आप साबू दाने से दो इंच उपर गरम पानी डाल ले यहां ये भगोना मुझे छोटा लग रहा था इसलिए इसे मैंने बड़े भगोने में ट्रांसवर कर लिया है इस साबू दाने को 8-10 गहंटे के लिए भीगने देना है इसलिए आप इसे एक बड़े भगोने में करें जिससे ये अच्छी तरह से भीग जाए ये भीग कर तयार है आप देख सकते हैं ये कैसे फूल गए हैं और देखने में कुछ इस तरह के दिखेंगे इसे हम चला कर मिक्स कर लेंगे नेक्स्ट यहां मैंने आधा किलो उबले आलू ले लिये हैं इन आलू को भी रफली चौप कर लेना है तो इस पापड को बनाने में धाइसो ग्राम साबू दाने में आधा किलो आलू का यूज करना है अब नेक्स्ट टेप में एक मिक्सर जार में थोड़े से आलू डाल ले और जो ये भीगा हुआ साबू दाना है उसे भी थोड़ा डाल ले अब इन दोनों को एकदम फाइन पेस्ट में पीस लेना है पेस्ट जाने पर ये एकदम स्मूथ बैटर की तरह बन जाएगा इसमें कोई भी लम्स नहीं रहने चाहिए इस बात का आप ध्यान रखें सेम तरह से मैंने पूरे आलू और साबू दाने को पीस लिया है इसे पीस कर एक बड़े से कटोरे में निकाल लिया है अब इसमें स्वात के उनसार नमक और यहां मैं काली मिर्च का पाउडर एड़ कर रही हूँ आप इसके जगह हरी मिर्च की पेस्ट भी डाल सकते हैं नमक और काली मिर्च को भी मिक्स कर ले अभी यह बैटर काफी गाढ़ा है तो इसमें गरम पानी आड़ करेंगे ध्यान रहे इस पापड में सिर्फ गरम पानी ही एड़ करना है पानी डाल कर इसे मैंने अच्छी तरह से मिला लिया है आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं पापड बनाने के पहले इसे हम एक प्लेट पर चेक कर लेंगे तो बैटर डाल कर उसे हलका सा फैला लें ये न जादा गाढ़ा न जादा पतला होना चाहिए चलिए अब फटा फट से पापड बना लेते हैं तो आप कोई भी साफ प्लास्टिक लेकर एक एक करके पापड बना लें ये साबुदाना आलू पापड एकदम कम मेहनत में बनकर तयार हो जाते हैं और इन्हें बनाने में कोई भी कुकिंग करने की जरुवत नहीं है पापड बन चुके हैं इन्हें धूप में दो दिन के लिए सूखने दें साबुदाना आलू पापड सूख कर रेडी है आप देख सकते हैं क्या बढ़िया बन कर तयार हुए हैं एकदम काच की तरह ये चमक रहे हैं आईए इन्हें मैं फ्राइ करके दिखाती हूँ तेल में जाते साथी पापड फूल जाते हैं देख सकते हैं कितने सफेद और एकदम परफेक्ट बने हैं आप इनकी आवाज सुन सकते हैं ये कितने जादा क्रंची बने हैं तो देखा आपने इस साबुदाना आलू के पापड को बनाना कितना आसान था इन गर्मियों में आप भी इने बना कर जरूर स्टोर करें ना भूले